कोशल को कैट्स नहीं लगी परफेक्ट जी हाँ हाली में काट्रीना ने शादी का एक साल पूरा होने से पहले ही गिनाई थी हस्बेंड विकी कोशल की वो हैबिट जो उन्हें जरा भी पसंद नहीं और अब विकी कोशल ने गिना दी है काट्रीना कैफ में कमी अब तो कैट्स के फैन्स भी ये जानने के लिए बेताब हो गए है कि आखिर उनकी फेवरिट स्टार में वो कौन सी कमी है वहीं दूसरी तरफ विकी कोशल की अपकमिंग फिल्म गोविन्दा नाम मेरा के BTS विडियो पर कैट्रीना ने कुछ ऐसा रियाक्शन दिया है जो उनके फैन्स जरूर देखना चाहेंगे विकी कोशल ने अपने रिसेंट इंटर्वियू में केट्रीना की डांसिंग अबिलिटी पर बात करते हुए कुछ ऐसा कह दिया है जिसका उन्हें खामियाजा भी भुगतना पड़ सकता है अच्छली विकी कोशल अपकमिंग फिल्म गोबंदा नाम मेरा में प्ले कर रही है और जब उनसे पूछा गया कि वो किसे कोरियोग्राफ करना चाहेंगे तो उन्होंने लिया केट्रीना कैफ का नाम लेकिन साथ ही टीस कर दिया विकी ने कहा आई वुड लफ टो कोरियोग्राफ केट्रीना कैफ वो ठीक ठाक डांस कर लेती है तैलेंटेट है लड़की बेटर कर सकती है लेकिन साथ ही विकी ने इतना कहने के बाद ये भी कहा बस आज खाना नहीं मिलेगा मतलब साफ है कि विकी भी वाइव से पंगा लेने का मतलब अच्छी तरह जानते हैं और उन्होंने जो भी कहा वो मजाक में कहा वैसे इस मजाक के अलावा विकी कोशल ने इंटिव्यू में किट्रीना की बहुत ज्यादा तारीफ भी की है और जहां तक बात है केट्रीना की तो आपको दिखा ही देते हैं कि केट्रीना ने विकी कोशल स्टारर गोविन्दा नाम मेरा की जलक देखने के बाद अपने सोशल मीडिया अकाउंट पर लिखा जिसके जवाब में विकी कोशल ने केट्रीना की पोस्ट पर रेड हाट इमोजी के साथ लिखा बता दे कि रीसेंटली गोविन्दा नाम मेरा के मेकर्स ने फिल्म के बिहाइंड दे सीन्स का एक विडियो सोशल मीडिया पर शेयर किया है और कैप्शन दिया है अग्लिम्स इंटू ओल दे खुशी एन हसी बिहाइंड गोविन्दा स् दुखी लाइफ वेल वी होब विकी कोशल की ये अपकमिंग फिल्म ओडियन्स को ज़रूर पसंद आएगी ओ माइ गॉट क्या विकी और काट्रीना जल्द ही होने वाले हैं अलग इनके बीच कुछ भी नहीं चल रहा है ठीक आखिर क्या हो गया है इस कपल के बीच और ये हम नहीं उनके फैंस पूछ रहे हैं वो भी इसलिए क्योंकि जब भी काट्रीना कुछ पहने या फिर डांस करें तो पती देव यानी विकी उसमें निकालने लगते हैं बुराई ये सवाल फैंस के माइंड में तब आया जब बीच दिन काट्रीना कैफ इंडिन लोग के साथ स्पॉट हुई थी जिसमें वो भला की खुबसूरत नजर तो जरूर आई और उनके इस लोग को देख जहां हर कोई तारीफ कर रहे थे वहीं लोगों ने ये भी कयास लगाने शुरू कर दिये कि शायद विकी को काट्रीना का विदेशी लोग पसंद नहीं आ रहा है इसलिए काट्रीना ने अपने लोग को चेंच कर दिया है वेल भला फैंस के दिमाग में सवाल आना लाजमी है इससे पहले विकी ने पतनी के डांस को परफेक्ट ना बताते हुए उसमें इंप्रूव्मेंट की बात कही थी ऐसे में अगर इतनी ब्यूटिफुल वाइफ में अगर कोई पती बुराई निकालने लगे तो जाहर सी बात है लोगों के माइंड में ये सवाल आना की दोनों के बीच कुछ ठीक नहीं चल रहा है ये लाजमी है खेर विकी को काटरीना का लोगों को डांस पसंद आए या ना आए उनके फैंस तो उन पर फुल फिदा है और हम तो यही दुआ करेंगे कि ये जोड़ी हमेशा सलामत रहे और खुड़ी है